तो देखोगे बच्चों यहाँ से इस वाले एक अच्छा सा सवाल है कि ये कहता है ये प्लेनेट है, हाइपोथेटिकल प्लेनेट है in solar system which has a mass double the mass of earth. मतलब यहाँ अगर मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो ये कहते हैं कि mass of planet is two times mass of earth. मतलब कोई प्लेनेट है उसका एक कंडीशन दिया हुआ है, ऐसा ये खुद कह ही रहे हैं। तो अब ये कहते हैं कि यहाँ पर तुम देखोगे कि डेंसिटी इन दोनों का इक्वल है, मतलब density of planet equal to density of earth. ये ऑब्जेक्ट वेट डब्लू, ये मैं, ये मैं प्लेनेट लेता हूँ, इसकी जो डेटा होता है रेडियस ऑफ प्लेनेट पी, ठीक है, और ये मैं अर्थ लेता हूँ तो अर्थ का डेटा मैं डिनोट करता हूँ R radius of earth R E, mass M E, इस टाइप से कुछ। तो कहता है अगर एक वेट ऑब्जेक्ट यहाँ डब्लू है तो यहाँ इस प्लेनेट पे वेट कितना होगा डब्लू डैश, इसकी कैलकुलेशन करनी है। तो इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाए भाई, तो इसकी कैलकुलेशन करने के लिए एक काम करते हैं। सबसे पहले जो कंडीशन दिया हुआ, वेट होता क्या चीज़ है, व्हाट इज़ द वेट। तो वेट जो होता है वो होता है बच्चों एम जी, ठीक है। अब इसी एम जी, इसी एम जी को मैं अर्थ के लिए लगाता हूँ, फॉर अर्थ, फॉर अर्थ के लिए अगर देखोगे तो अर्थ के लिए जो वेट है, weight for earth that is W है, that is equal to mass of object और acceleration due to gravity on earth. और फॉर प्लेनेट के लिए लगाओगे तो प्लेनेट पे जाके देखो भाई, तो प्लेनेट पे जाके देखोगे तो प्लेनेट के लिए डब्लू डैश आ जाएगा और मास और जी ऑफ प्लेनेट। तो अगर इनमें डिवाइड कर दोगे तो डब्लू डैश अपान डब्लू की जो वैल्यू आ जाएगी वो acceleration due to gravity of planet और जी ऑफ अर्थ के इक्वल हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि अब जी क्या होता है भाई, जी होता है किसी भी चीज़ का, अगर जी आप पढ़े होगे तो G is equal to mass of planet और रेडियस ऑफ प्लेनेट का स्क्वायर, ये वाली टर्म, तो ये जी होती है। तो अगर ये जी होता है तो यहाँ से तुम देखोगे तो जी मास ऑफ प्लेनेट और रेडियस ऑफ प्लेनेट का स्क्वायर का टर्म बनेगा। डिवाइड कर दूं जी मास ऑफ अर्थ और ये ऊपर चले जाएगा रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर का टर्म, तो कैपिटल जी कैपिटल जी को ख़त्म कर दिया। साथ साथ ये भी दिया हुआ mass of planet two times mass of earth है, तो मास ऑफ अर्थ को मैं साइड में लिख लेता हूँ और रेडियस ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ प्लेनेट का स्क्वायर ले लेता हूँ, तो ये टर्म कैंसिल हो गया। मतलब डब्लू डैश की जो वैल्यू आ जाएगी दैट इज वो आ जाएगी टू टाइम्स डब्लू और ये आ जाएगा रेडियस ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ प्लेनेट का होल का स्क्वायर। ये इक्वेशन ऑफ हमारे पास फाइनली बन के आया।
अब हमें कुछ नहीं करना है, रेडियस का इक्वेशन, रेडियस का रेशियो निकाल के रख के इसमें रख देना है। तो अब भाई रेडियस का रेशियो कैसे निकलेगा, तो रेडियस का रेशियो निकालने के लिए मास को यूज कर लेते हैं। मास ऑफ प्लेनेट जो है वो कितना है, two times mass of earth के इक्वल है यार, तो इसका यूज कर लो और वन में पुट, पुट कर दो। मास ऑफ प्लेनेट क्या होता है, मास किसी भी चीज़ का क्या होता है, वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय डेंसिटी। तो four by three pi R of planet का क्यूब और multiplied by density of planet must be equal to four by three pi R of earth का cube multiplied by density of earth, और यहाँ से टू से मल्टीप्लाई भी कर दे तो डेंसिटी इक्वल ख़त्म हो जाएगा, four by three four by ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ से हाँ आ जाएगा रेडियस ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ प्लेनेट की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी वन अपान टू की पावर वन बाई थ्री। तो ये जो है रेडियस ऑफ अर्थ और ये वाली वैल्यू, तो ये वाली वैल्यू ऊपर चली जाएगी, फर्स्ट में पुट कर दो, put this value in equation number first. तो अगर फर्स्ट में पुट करोगे तो यहाँ से डब्लू डैश की जो वैल्यू आ जाएगी वो टू टाइम्स डब्लू और यहाँ से रेडियस ऑफ अर्थ और ये तो स्क्वायर लगा है तो ध्यान देना ये आ जाएगा टू की पावर टू बाई थ्री, टू की पावर टू बाई थ्री। इसका मतलब ये हुआ कि डब्लू को अगर मैं साइड में रखूं तो वन बाई टू की ये स्क्वायर टर्म और ये ऐसे लिखा जाता है क्यूब अंडर रूट, और इसमें टू से मल्टीप्लाई भी हुआ था, तो इस टू को अंदर ले जाओगे तो डब्लू को साइड में रखो और इस टू को अंदर ले जाओ, रूट के अंदर ले जाओगे तो क्यूब क्यूब है तो ये आ जाएगा एट बाई फोर का क्यूब, ये ऐसे लिख सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये डब्लू और यहाँ से ये टू अंडर रूट एक क्यूब, ये इसका मतलब ये हुआ कि डब्लू की value two multiplied by one by three, तो फाइनली जो डब्लू डैश आ जाएगा वो आ जाएगा टू की पावर वन बाई थ्री और multiplied by W. This is the final solution, that is D option इसका सही है। तो एक बार देख लो, इसको चेक कर लो कहाँ तुम गलती कर रहे थे, तो दैट इज टू ये वाला इतना वेट हो जाएगा।